हेलो छात्रों, Upciss Computer World में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज के वीडियो में आप डिजाइनिंग वाला फार्म बनाना सीखेंगे कि फार्म पे डिजाइनिंग जो लगाते हैं वो कैसे लगाते हैं। जैसे ये डिजाइनिंग आपकी लगी हुई है फार्म पे, तो ये डिजाइनिंग आपकी जो है इसको बनाना और बहुत सारी डिजाइनिंग जो है वो बना सकते हैं आप। हिंदी में फार्म में बना है, देखिएगा। आपको आज ये फार्म admission form जो है इस प्रकार का बनाना है। ये आप देख लीजिएगा। अब हम इसी फार्म को बनाना शुरू कर रहे हैं। तो सबसे पहले फाइल में जाना है आपको और न्यू करना है और ब्लैंक डॉक्यूमेंट ले लेना है। यहाँ पे आपको पेज लेआउट में जाना है और साइज में जाके ए फोर साइज ले लेंगे। फिर इसके बाद मार्जिन में जाके नैरो मार्जिन ले लेंगे। ये आप इतना क्लियर कर लीजिएगा। इसके बाद व्यू में जाना और रूलर जो है उसको ऑन कर लेना। ये आपका रूलर भी ऑन हो चुका है। आगे देखिएगा, होम पे क्लिक करना और बॉर्डर एंड शेडिंग में जाके यहाँ पर बॉर्डर जो है वो आपको लगाना है। यहाँ पे क्लिक करना, बॉर्डर आप कोई भी दे दो। सिंगल बॉर्डर हम लगा रहे हैं और ओके कर रहे हैं। और जब ये बॉर्डर आ जाए तो इसको एंटर कर, एंटर एंटर इसमें करते जाइएगा, पूरे पेज में इसको कर लीजिएगा। यहाँ तक पूरा पेज इसका जो है ये आपका बॉर्डर जो है लग चुका है। तो सबसे पहले कोई भी डिजाइनिंग बनाना है तो उसकी बेसिक समझ लीजिएगा कि डिजाइनिंग को हम कैसे बनाएंगे। तो एक दो डिजाइनिंग हम बना के आपको दिखा रहे हैं जिससे आपको पता चलेगा। तो सबसे पहले हम इंसर्ट में जाएंगे और यहाँ से शेप कोई ले लेंगे। जैसे मान लो हमने आयत की ये जो है शेप रेक्टेंगल ये ले लिया, तो यहाँ पर हमने शेप बनाई, कहीं भी बना लो इसको। ये हमने शेप आपके तैयार किया। इसको आपको डिजाइनिंग में कन्वर्ट करना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा एडिट शेप और एडिट पॉइंट। एडिट पॉइंट पे जब जाएंगे तो यहाँ पर कोने पर जो है ये देखो छोटे-छोटे पॉइंट बन के आ गए हैं। इन पॉइंट पे हम क्लिक करेंगे। अब इसको हम किधर भी मोड़ना है तो ये पॉइंट आ गया है, इधर से हम देखो मोड़ लिए हमने। इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे तो इसको इधर से भी मोड़ सकते हैं। जैसी डिजाइनिंग चाहें वैसी बना सकते हैं। यहाँ से अगर जो फिर हमें क्लिक करेंगे तो फिर वही आपका सिलेक्शन आ जाएगा, फिर हमको एडिट पॉइंट पे जाना है। तो इस प्रकार से जब पॉइंट आ जाए काले वाले, तब यहाँ पे हम क्लिक करके इसको कोई भी डिजाइनिंग में मोड़ सकते हैं। इधर से भी हम कोई भी डिजाइनिंग इसकी कर सकते हैं। देखिएगा डिजाइनिंग आपकी ऐसी बन गई।
ऐसे ही दूसरी डिजाइनिंग देखते हैं। यहाँ पे आते हैं हम, फिर से एक आयत लेते हैं और एडिट में जाके यहाँ एडिट पॉइंट करते हैं। अब हमें मान लो इस प्रकार की डिजाइनिंग बनाना है तो इसको हमने ऐसे बना लिया। यहाँ से हमें जो भी करेक्शन करना है वो आप डिजाइनिंग कैसे बनाएंगे ये सारी चीज़ें इसमें देख लीजिएगा। ये डिजाइनिंग आपकी तैयार हो चुकी है। और देखते हैं डिजाइनिंग के बारे में। हमें नीचे कोई डिजाइनिंग देखो सेट करना है यहाँ पे, तो पूरी डिजाइनिंग अब यहाँ से समझिएगा और कलर लगाना भी समझिएगा। इंसर्ट में जाएंगे, शेप में जाके यहाँ पे हम इसको शेप दे रहे हैं। एडिट में जाएंगे और एडिट पॉइंट पे जाके यहाँ पे हम इसका थोड़ा इधर को बढ़ाया और इधर से हमने नीचे की तरफ सेट किया। ये डिजाइनिंग हमने तैयार की है। इसमें हमें कलर भरना है तो यहाँ से फिल में जाना और कलर हमें जो भी इसमें भरना हो फिल कर लो, येलो, ग्रीन, जो भी, ओके करो। इसके डुप्लीकेट चाहिए तो कंट्रोल बटन को प्रेस कीजिए, इसके डुप्लीकेट देखिए आ गई है। इसमें हमें कलर दूसरा भरना है, दूसरा कलर भर लो। हमें फिर डुप्लीकेट इसकी करना है, फिर डुप्लीकेट हो गई। इसमें तीसरा कलर कोई भरना हो, तीसरा भर लो। अब हमको इनको एक साइड से लगाना है तो यहाँ पर क्लिक करना और इसको नीचे पहुँचाना है तो देखिएगा सेंड बैक, मतलब इसके बैक में ये डिजाइनिंग पहुँच चुकी है। यहाँ से फिर आए, हमको इसको नीचे भी भेजना है तो सेंड बैक और सेंड बैक दो बार करेंगे, ये भी डिजाइनिंग आपकी रेडी हो चुकी है। देखिएगा कितनी अच्छी डिजाइनिंग बन गई है, नीचे बॉर्डर जैसी जो है वो लग रही है। तो इस प्रकार से डिजाइनिंग का काम जो है हमको कंप्लीट करना है। और जो हमने इस फार्म में आपको देखो बताया है तो एक ऐसी ही डिजाइनिंग बनाई गई है जो ये आयत इसके नीचे रखा हुआ है। तो देखिएगा हम फार्म को बनाना शुरू करते हैं। ये तो आपका हो गया है कि किस प्रकार से कौन सी डिजाइनिंग तैयार करेंगे। इसको हम डिलीट किए दे रहे हैं और सीधे हम फॉर्म को तैयार करते हैं। इंसर्ट में जाएंगे, सबसे पहले शेप में जाएंगे और यहाँ से आयत को खींच लेंगे।
क्लिक किया। अब यहाँ से हमको एडिट पॉइंट पे जाके एडिट पॉइंट में जाएंगे, यहाँ पर क्लिक करके हमें देखो ऊपर उठाना है, किसी प्रकार पहुँचाना है, देख लीजिएगा। जैसे हम रखेंगे इसको वैसे मतलब ये बन रहा है। यहाँ रखेंगे यहाँ पहुँच जाएगा। तो ये आप इससे समझ लो, नीचे करेंगे नीचे आ जाएगा। तो बहुत कायदे से ध्यान से समझ लीजिएगा कि जहाँ पर हम डिजाइनिंग को सेट करना चाहें वहाँ ये सेट हो रहा है। नीचे को बढ़ाएंगे, यहाँ से इस पॉइंट से नीचे को इसको ले जाएंगे, देखो नीचे आ गया। और यहाँ से हम क्लिक करके इसको थोड़ा हल्का सा ऊपर की तरफ बढ़ाएंगे। फिर यहाँ पर इस पॉइंट पे क्लिक करेंगे और इसको थोड़ा अपने हिसाब से जितना तुमको आवश्यकता हो उतना सेट कर लेंगे। ये आपका देखो सेट हो चुका है। अब इसी की डुप्लीकेट बना लो तो कंट्रोल के साथ इसको हमने डुप्लीकेट तैयार कर लिया। अब क्या करना है, इस वाले में पहले वाले जो आकृति है उसमें हमने कलर भर लिया नीले कलर का, और इस वाले आकृति में हमने यही कलर रहने दिया और इसके नीचे इसको पहुंचाना है तो इसको सेलेक्ट करो, देखो इसके ऊपर दिख रहा है, सेंड बैकवर्ड करेंगे, ये आकृति इसके नीचे पहुंच जाएगी और एरो से एरो की से धीरे धीरे इसको सेट कर लेंगे अपने आवश्यकता अनुसार। यहाँ से एडिट पॉइंट में फिर से जाएंगे शेप में, और यहाँ से जो भी एडिट करना है आपको वो हल्का इसको अंदर कर लिया हमने, और इधर से हमने जब क्लिक किया तो इसको थोड़ा और बाहर कर लिया, या जैसी लगाना चाहो लग गया। तो देखिएगा दोस्तों, ये डिजाइनिंग आपकी इतनी तैयार हो चुके हैं। आगे हम इसमें लिखते हैं यूपीसीआई कंप्यूटर इंस्टीट्यूट, तो इसी के ऊपर क्लिक करेंगे और राइट क्लिक करके ऐड टेक्स्ट लिखा होगा उस पर क्लिक कर देंगे और यहाँ से हम लिखना शुरू कर देंगे। इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और यहाँ पे हमें लेफ्ट लगा देंगे, लेफ्ट में आपका पूरा कॉलम आ चुका है। अब इसको हमें थोड़ा एडजस्ट करना है तो इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ से वन पॉइंट पे हम एडजस्ट करेंगे इसको। यूपीसीआई का फॉन्ट हम थोड़ा बड़ा करेंगे और इसको फॉन्ट हमने एरियल लगा लिया है तो एरियल लगा लेंगे, इसको बोल्ड कर लेंगे, थोड़ा ये बड़ा फॉन्ट हो गया। और ये जो आपका लिखा है इसको हम थोड़ा छोटा कर लेंगे, ये भी एरियल ही लगा के इसको थोड़ा हम छोटा कर देंगे। ऊपर कर्सर हमको ले जाना है थोड़ा, तो नीचे इसको करके यहाँ से हम इसको थोड़ा छोटा करेंगे अपने हिसाब से। फॉर्मेट में जाएंगे, अलाइनमेंट इसमें देखिएगा होगा तो अलाइनमेंट टेक्स्ट कहाँ टॉप पे हमें रखना है तो टॉप पे यहाँ लगा लेंगे। ये आपका पूरा यूपीसीआई कंप्यूटर इंस्टीट्यूट सेट हो चुका है। आगे देखिएगा, अब हमको यहाँ पर एडमिशन फार्म लिखना है तो यहाँ पे हम इंसर्ट में जाएंगे और टेक्स्ट बॉक्स ले लेंगे।
यहाँ से, और यहाँ पर हम इसको कर्सर को रख देंगे। यहाँ पर हमें admission form लिख देना है। इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और इसका फॉन्ट यहाँ से बड़ा कर लीजिएगा। फिर इसके बाद हमको लिखना है सेशन, तो फिर से इसी के डुप्लीकेट हम के ले रहे हैं और इसी के नीचे सेशन लिख देंगे। इसको सेलेक्ट करके यहाँ पर वन पॉइंट लगा दो और इसको थोड़ा छोटा कर दो। ये आपका सेशन हो गया। आगे अब डिटेल हिंदी में लिखना है तो उसके लिए समझ लीजिएगा, यहाँ पे आप कुर्ती देव फॉन्ट लगा लो और फॉन्ट का साइज कर लो एटीन और यहाँ से डिटेल जो है लिखना शुरू करो। कोर्स, इसको बोल्ड भी कर लो, यहाँ से बोल्ड भी किए ले रहे हैं। पहला है कॉलम कोर्स, माइनस से डॉट डॉट दे दो और यहाँ पर लिखो सत्र। एंटर कीजिए छात्र का नाम। अब बाकी डिटेल हम पूरी भर रहे हैं, जैसे हमने कोर्स की डिटेल भरी है, फिल की है, वैसे ही सारी डिटेल अपने आप आप लोग देख देख के भर लेना। देखिएगा छात्रों, ये फार्म की डिटेल जो है ये फिल हो चुकी है। अब आगे देखिएगा हमें क्या करना है। यहाँ पर एक टेबल ले लेंगे हम वन टू थ्री कॉलम की बराबर की, और यहाँ पर बाकी डिटेल जो है वो हम नोट कर देंगे। अब हम एक काम और करेंगे कि यहाँ पे हम बॉर्डर जो लगाया है ये हम हटाए दे रहे हैं। बॉर्डर बॉर्डर नो बॉर्डर, सीधे नो बॉर्डर हम किए दे रहे हैं, कोई बॉर्डर भी नहीं रखेंगे। यहाँ पर भी बॉर्डर हम नो बॉर्डर कर देंगे, नो बॉर्डर। अब टेबल में हम यहाँ आगे की डिटेल भरते हैं। संचालक का नाम, अभिभावक का नाम, छात्र का हस्ताक्षर, ये डिटेल भर के इनको हम सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे सेंटर में इनको लगा लेंगे। नीचे हम यूपीसीआई का एड्रेस पता फिर से लिखे दे रहे हैं। यहाँ पे सेंटर में लाके यूपीसीआई का हम एड्रेस पता लिख देंगे, सेलेक्ट करके इसको सेंटर में लगा लेंगे। इसका फॉन्ट थोड़ा बड़ा कर लेंगे। ये आपका एड्रेस लिख गया है। आगे देखिएगा, अब हम क्या करते हैं, इसको बॉर्डर लगाते हैं इसका। तो बॉर्डर हम लगाएंगे इंसर्ट में जाके, शेप ले लेंगे वही रेक्टेंगल की, और यहाँ से हम एक पूरा खींचेंगे यहाँ तक और इसको नीचे की तरफ धीरे धीरे खींच लाएंगे। इसको हम पूरे पेज में लगाए ले रहे हैं, यहाँ तक हमने पेज में लगा लिया। फिर इसके बाद इसको बैकवर्ड करते हैं तो यहाँ पर सेंड में जाएंगे और सीधे सबसे नीचे बैक करना है तो सेंड बिहाइंड टेक्स्ट लगा देना। ये सबसे नीचे पहुँच गया है। इसका कलर हमें भरना है तो यहाँ पे फॉर्मेट में जाके यहाँ जो कलर लगाना चाहेंगे आप लगा लेंगे और इसका भी कलर हम वही दे देंगे इसके अंदर।
और इस बॉर्डर का भी कलर वही भर देंगे। और इनमें जो लाइनिंग लगी है इनको हम नो आउटलाइन कर देंगे और यहाँ पर भी हम आउट लाइन दे देंगे, नो आउटलाइन। अब ये आपका फॉर्म रेडी हो चुका है। इसमें कुछ करेक्शन और है तो इसमें आपको सेलेक्ट कर लो, इसकी स्पेसिंग जो है बीच की, इसको सेलेक्ट किया, यहाँ से कितना स्पेसिंग है, डेढ़ हम एक पॉइंट पाँच स्पेसिंग दे देंगे। अब ये आपका फार्म पूरी तरीके से रेडी हो चुका है। इसको नीचे की तरफ सेट कर लिया। तो देखिएगा छात्रों, ये आपका फार्म कितनी आसानी से बन गया है। Thank you for watching.